हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Uttar Pradesh state medical faculty how to lock course centre preferences. तो friends, Uttar Pradesh state medical faculty ने अभी अभी एक नया नोटिफिकेशन निकाला है, जिसमें कि कहा गया है कि मेरिट लिस्ट के बाद आप अपना कॉलेज और सीट लॉक करेंगे, जिसके आधार पर आपको एडमिशन दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स, क्या प्रोसेस होने वाला है, किस प्रकार से हमें अपनी सीट और कॉलेज लॉक करना है, तो स्टेप बाय स्टेप सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में प्रोवाइड की जाएगी। इसलिए ये वीडियो इंपॉर्टेंट है, इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं या चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के साथ साथ ऑल के बटन पर क्लिक कर लें, जिससे कि सारी इन्फॉर्मेशन आपके पास सबसे पहले और फ्री में पहुंचती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सीधा आपको ले चलते हैं Uttar Pradesh state medical faculty की वेबसाइट पर। तो फ्रेंड्स, फाइनली हम लोग आ चुके हैं Uttar Pradesh state medical faculty की वेबसाइट पर। थोड़ा स्क्रॉल करके नीचे आएंगे, वही आपको दिख रहा होगा संयुक्त पैरामेडिकल प्रवेश प्रक्रिया 2020 की विस्तृत JANKARI हेतु क्लिक करें। इस लिंक पर हमें क्लिक करना है। जैसे इस लिंक पर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाता है। ये देखिए, ऑनलाइन पाठ्यक्रम प्रशिक्षण केंद्र वरीयता चयन लॉक आठ बारह दो हज़ार बीस से बारह बारह दो हज़ार बीस तक किए जा सकते हैं। ये देखिए, आप कब तक सेंटर लॉक कर सकते हैं अपने कॉलेज या आप अपनी वरीयता क्रम, जो भी आप अपना कॉलेज चूज़ करना चाहते हैं, जो भी कोर्स चूज़ करना चाहते हैं, उसको लॉक करना होता है। ये काम आप आठ तारीख से लेकर बारह तारीख बारह दिसंबर की तक कर सकते हैं। तो हमें कैसे लॉक करना है, तो थोड़ा स्क्रॉल करके नीचे आना है। एक आपको पहले ही ऑप्शन दिख रहा होगा लॉक कोर्स सेंटर प्रेफरेंसेस, इस लिंक पर हमें क्लिक कर देना है। जैसे ही हम इस लिंक पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आपकी स्क्रीन पर दिखाई देने लगता है। अब हमें यहाँ पर अपना आईडी डालना है, जब जब जो कि आपने फॉर्म भरते समय प्राप्त किया था प्रिंट आउट के तहत U P S M F A C, उसके बाद में जो डिजिट है यहाँ पर डाल देने हैं। पासवर्ड डालना है, अगर आप पासवर्ड भूल गए हैं तो ये देखिए आपको नीचे ऑप्शन दिया जा रहा है फॉरगेट आईडी और पासवर्ड, क्लिक here, यहाँ पर क्लिक करके आप अपना पासवर्ड दोबारा से जनरेट कर सकते हैं। तो अगर जो पासवर्ड भूल गए हैं यहाँ पर क्लिक करिएगा और अपना हाई स्कूल इंटर का रोल नंबर डालिएगा, डेट ऑफ बर्थ डालिएगा, आपका नया पासवर्ड आपके पास आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको यूजर आईडी डालना है, पासवर्ड डालना है, I am not robot के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है एंड लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक आपको कर देना है। तो फाइनली मैं यूजर आईडी एंड पासवर्ड डाल देता हूँ एंड लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देता है आपकी स्क्रीन पर। ऊपर आपको ऑप्शन दिख रहे होंगे U P S M F A C home, और ये देखिए नीले कलर के कुछ ऑप्शन आपको दिख रहे होंगे, चेंज पासवर्ड, और एक दूसरा ऑप्शन दिख रहा होगा कोर्स सेंटर प्रेफरेंसेस। तो हमें क्या करना है, कोर्स सेंटर प्रेफरेंसेस के ऑप्शन पर हमें क्लिक कर देना है। तो हम इस लिंक पर क्लिक कर देते हैं। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको तीन ऑप्शन दिखाई देने पर लगते हैं, save oblique lock preferences, update preferences, print locked preferences. तो हमें क्या करना है, सेव ऑब्लिक लॉक प्रेफरेंसेस के ऑप्शन पर हमें क्लिक कर देना है। जैसे इस लिंक पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आपकी स्क्रीन पर दिखाई देने लगता है। ये देखिए, please lock course college preferences, number एक, नंबर दो, नंबर तीन, नंबर चार। नंबर एक पर है diploma in lab technician, number दो पर है डिप्लोमा इन फार्मेसी, ये देखिए diploma in rap radio therapy technician, और नंबर फोर्थ पे है डिप्लोमा इन एक्सरे टेक्नीशियन। उसके बाद के जी एम यू में अदर पैरामेडिकल कोर्सेज जो प्रेफरेंसेस हैं वो के जी एम सी के अलग हैं। ये स्टूडेंट है जिन्होंने अपनी मर्जी से हमें अपनी डिटेल शेयर की है। यहाँ पर इन्हें करना है डिप्लोमा इन फार्मेसी। तो हमें अगर जिस स्टूडेंट को जो भी करना हो, एग्जाम्पल मैं बता देता हूँ। जैसे आपको एक्सरे करना है या कोई को रेडियो रेडियोथेरेपी करना है, इन स्टूडेंट को फार्मेसी करना है, डिप्लोमा इन फार्मेसी, तो इस प्लस के ऑप्शन पर हमें क्लिक कर देना है। जैसे प्लस के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो सारे कॉलेज आ जाते हैं, जो भी प्राइवेट प्लस गवर्नमेंट कॉलेज जो भी हैं सारे यहाँ पर आ जाते हैं कॉलेज। यहाँ पर प्रेफरेंसेस चूज़ कर लेना है कि आपको कौन सा कॉलेज में एडमिशन यहाँ पर आप चाहते हैं। तो प्रेफरेंसेस चूज़ करते हैं। आप प्रेफरेंसेस चूज़ करते समय ये विशेष ध्यान रखें कि जिस कॉलेज में ज़्यादा सीटें हों वहीं आप अपना कॉलेज लॉक करें। कम सीटों में आप कतई कॉलेज बिल्कुल ना लॉक करें, क्योंकि ज़्यादा सीटों में आपकी संभावना गवर्नमेंट कॉलेज मिलने की सबसे ज़्यादा रहती है प्राइ कम सीटों वाले कॉलेज की अपेक्षा। तो यहाँ पर हमें G S B M medical college Kanpur यहाँ पर ये सिलेक्ट करना है नंबर एक पर। तो यहाँ एड टू विश लिस्ट कर देंगे, यहाँ पर इस लिंक पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद ये हो गया है, आपको मैं दिखा देता हूँ। ये देखिए नीचे लॉक्ड यहाँ पर आप दिखाई पड़ रहा है डिप्लोमा इन फार्मेसी। उसके बाद में हमें दूसरे नंबर पर इनका गृह जनपद मेरठ है, तो यहाँ पर मेरठ करना है। L L R M medical college Meerut यहाँ पर एड टू विश लिस्ट कर देंगे। उसके बाद में आगरा भी डाल सकते हैं, क्योंकि अगर मेरठ थोड़ा ऊपर नीचे हुई तो आगरा मिल सकता है। तो ये देखिए आगरा डाल देंगे, क्योंकि इन्हें प्राइवेट कॉलेज नहीं चाहिए थे, गवर्नमेंट कॉलेज ही चाहिए, तो हमने ये तीन सिलेक्ट कर लिए हैं। उसके बाद में इन्होंने आखिर कहा था कि अगर ये डिप्लोमा इन फार्मेसी में आग माना कि अगर नहीं आता तो उनके पास एक दूसरा चांस है कि ये डिप्लोमा इन रेडियोथेरेपी भी कर सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ प्लस के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और पहला ऑप्शन हम डालेंगे जे जे के कैंसर इंस्टीट्यूट कानपुर, यहाँ पर एड टू विश लिस्ट कर देंगे। उसके बाद में doctor Ram Manohar Lohia institute of medical science Lucknow add to wish list कर देंगे। जो भी आप विश लिस्ट करते जाएंगे उसके सारा इन्फॉर्मेशन आपके नीचे आ जाएगा। ये देखिए एक दो तीन चार पाँच, आप जितने भी कर सकते हैं यहाँ पर लॉक करिएगा। वैसे आप मेरे अकॉर्डिंग तीन चार से कम मत करिएगा। प्रेफरेंसेस लॉक या कॉलेज जो आप लॉक कर रहे हैं वो आप ये ऐसा नहीं कि आप एक ही कॉलेज लॉक करें, ऐसा नहीं। अगर आपकी मेरिट बहुत ज़्यादा है, अगर टॉप में अगर आपके इक्यानवे बानवे परसेंटेज है एग्रीगेट, तो आप कर सकते हैं, अन्यथा आप तीन चार तो लॉक करिए ही करिएगा। उसके बाद ये देखिए मैंने एक दो तीन चार पाँच कॉलेज लॉक कर दिए हैं। डिप्लोमा इन फार्मेसी के तीन कॉलेज और डिप्लोमा इन रेडियोथेरेपी टेक्नीशियन के दो कॉलेज। अब हमें अगर लगता है कि हम ये मेरिट का नंबर एक पे हमें प्रेफरेंसेस देना है, क्योंकि ये प्रायोरिटी है इनकी कि मेरिट में L L R M medical college में इन्हें पढ़ना है, तो जैसे हमें नंबर दो वाला चॉइस नंबर एक पे ले जाना है तो यहाँ पर एरो दिख रहे होंगे, एरो आपको यहाँ पर दिख रहे होंगे, आपको या दूसरे नंबर वाला यहाँ पर क्लिक कर देना है तो ये एक नंबर पर पहुँच गया। ये देखिए इस प्रकार आप ऊपर नीचे कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पर काटना है तो यह क्रॉस के ऑप्शन लगे हुए हैं, यहाँ पर आप यहाँ पर क्रॉस करके उसको हटा सकते हैं। तो ये देखिए प्रेफरेंसेस हो गए हमारे। नंबर एक पे diploma in pharmacy L L R M medical college Meerut, उसके बाद में diploma in pharmacy G S B M Garshankar Vidyarthi medical college Kanpur, S N medical college Sarojini Naidu medical college Agra. इस प्रकार आप मैंने पांच लॉक कर दिए हैं। अब उसे जैसे हमें इतना ही लॉक करने हैं तो हम इसे सेव के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। सेव के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो ये देखिए मांगता है do you save want to save the preferences, do you sure you want to save the preferences, तो यहाँ पर ओके के ऑप्शन पर हमें क्लिक कर देना है। जब हम ओके के ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं तो फिर आप आइएगा प्रिंट लॉक प्रेफरेंसेस, ऊपर फिर से centre sorry course centre preferences के ऑप्शन पर क्लिक करिएगा और वहाँ पर थर्ड नंबर के ऑप्शन पर क्लिक करिएगा प्रिंट लॉक प्रेफरेंसेस। इस लिंक पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपका जो भी आपने लॉक किया होगा, सेव किए हैं, वो सारे आपको पीडीएफ फॉर्मेट में, जेपीजी फॉर्मेट में, सॉरी पीडीएफ फॉर्मेट में आपके मोबाइल या लैपटॉप की स्टोरेज में डाउनलोड हो जाते हैं। तो इस प्रकार आप प्रिंट लॉक प्रेफरेंस कर कर आप अपना इसका प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं कि हमने ये कॉलेज लॉक की है। तो फ्रेंड्स मुझे लगता है कि आप सब स्टूडेंट समझ गए होंगे कि किस प्रकार से आपको अपने कॉलेज लॉक करने हैं। स्पेशली आप इसे ध्यान रखें कि कम से कम आपको तीन या चार कॉलेज लॉक करने ही करने हैं। अगर आपकी मेरिट काफ़ी कम है तो आप प्राइवेट कॉलेज भी लॉक कर सकते हैं, अगर आपकी मेरिट सही है तो आप गवर्नमेंट कॉलेज लॉक करिएगा। वैसे प्राइवेट गवर्नमेंट, गवर्नमेंट ऊपर रखिएगा, प्राइवेट थोड़ा नीचे रखिएगा। और जहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा सीटें हैं कानपुर सबसे ज़्यादा सीटें हैं, कानपुर, लखनऊ, इलाहाबाद, मेरठ, आगरा, इनको सबसे ज़्यादा लॉक करिएगा। और कहाँ, अगर आपको पता नहीं कि कहाँ कहाँ कितनी कितनी सीटें हैं तो आप प्रोस्पेक्टस डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ पर आप दे, आपको देख पाएगा कि आप कितनी कितनी कॉलेज में कितनी कितनी सीटें हैं। वैसे जहाँ पर ज़्यादा ज़्यादा सीटें हैं आप उन्हीं को लॉक करिएगा, जिससे कि आपका गवर्नमेंट कॉलेज मिलना सुनिश्चित हो सके। फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। और स्क्रीन पर आपको चैनल का लोगो दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करिएगा और चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिएगा, दोस्तों में शेयर करिएगा, जिससे कि लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले मिलते रहें। Thanks for watching and subscribe my channel. अगर आपको कोई भी दिक्कत है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं।